उत्तर प्रदेश के देवरिया जिले में एक युवक का नगन विडियो मंगा कर ब्लैक मेल किये जाने का मामला सामने आया है। इस गाउं का एक बेरोजगार युवक नौकरी की तलाश में लगा हुआ था। उसने विरेश में नौकरी के लिए आवेदन भी किया। नौकरी के लिए जरूरी सभी कागजात भी जमा कर दिये थे। इसी बीच नौजून को युवक के मोबाइल पर किसी अंजान शक्स ने विदेश में नौकरी करने के बहाने मेडिकल कराने की बात कही। उस शक्स ने युवक से कहा कि मोबाइल से वो अपना नगन विडियो यानी नूड विडियो हर एंगल से रिकॉर्ड करके भेज दे। इस तरह उसे मेडिकल के लिए आना नहीं पड़ेगा। और घर बैठे ही आसानी से मेडिकल हो जाएगा। युवक इस जहांसे में आ गया और अपना न्यूड विडियो भेज दिया। इसकी अगली सुबह अंजान शक्स का दूसरे नंबर से फोन आया। वह शक्स युवक को उसकी न्यूड विडियो को लेकर ब्लैक मेल करने लगा। और शक्स लेकिन में नहीं माना और 55,000 रुपे की मांग करता रहा और फोन काट दिया। पीडित यूवक ने अपने साथियों को ये बात बताई और थाना रामपुर कारखाना ने लिखित शिकायत कर ब्लैक मेल पर कारवाई की मांग की है। इस पूरे मामली में थाना रामपुर कार के थाना ध्यक्ष महेंद्र कुमार चतुरवेदी ने अन्भिक्यता जताते हुए बताया है कि उनकी जानकारी में ऐसी कोई शिकायत नहीं आई है। उन्होंने कहा कि हो सकता है यूवक ने थाने में किसी अन्य पुलिस करमी को शिकायत दी हो। हाला कि महेंद्र कुमार ने पताया कि वे मामले की जाज करवाएंगे शुक्रिया पताल और आसान भाषा में पाईए ललन टॉप की वीडियो सबसे पहले पेस्बुक और यूट्यूब से भी पहले खबरे और वीडियो का आपको मिलेगा नोटिफिकेशन बड़ी खबर हो या फिर हो किस से सब आपके फेवरिट सेक्शन आपको हैं बताने इतना ही नहीं क्रिकेट मैच का स्कोर और इलाके में मौसम का जोर भी जानिए आज ही गूगल प्लेज स्टोर पर जाईए और दीललन टॉप एप इंस्टॉल कीजिए